अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखिए कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकेंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एक्टिंग कोल्ड। तो या तो आप कुछ टाइम से या अप्रैल स्टार्टिंग में थोड़ा सा कोल्ड एक्ट कर रहे हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, या फिर आपकी तरफ से एक वार्मथ मिसिंग रह रही है, या फिर आपको ऐसी ही एनर्जी आपके Partner से महसूस हो रही है। और देखिए ये कार्ड आपके लिए है तो आपकी तरफ से यही एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। फिर से कहूँगी आप थोड़ा सा कोल्ड एक्ट कर रहे हैं, वार्मथ मिसिंग है, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स या तो नहीं ले रहे हैं या फिर उस तरीके से अपना लव नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। फिर से कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है कि उतने एक्सप्रेसिव नहीं हो रहे हैं अपनी फीलिंग्स इमोशंस को लेकर, कुछ के लिए हो सकता है कि you know action initiatives नहीं ले रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपके मन में आपके Partner के लिए लव नहीं है, क्योंकि एक्टिंग कोल्ड के ऊपर टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आपके मन में आपके आपके Partner के लिए लव है। और दूसरी चीज़, किसी चीज़ को क्लोज करना चाह रहे हैं, किसी चीज़ को लेकर एक एंडिंग बिगनिंग आप इस Relationship में करना चाह रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और कहीं टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड ये भी कहता है कि स्टार्टिंग अप्रैल स्टार्टिंग में एक इनकम्प्लीट वाली फीलिंग हो रही है, एक अधूरापन आप महसूस कर रहे हैं। कुछ लिब्रास के लिए ये भी हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है सब कुछ ठीक है, सब कुछ बढ़िया है, लेकिन फिर भी वो हैप्पीनेस जॉय आप नहीं महसूस कर पा रहे हैं। या फिर से मैं कहूँगी कि किसी चीज़ को क्लोज करके कंप्लीट करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। अब देखिए फिर से ये सब के लिए डिफर करेगा। एंड मिड अप्रैल के लिए द वर्ल्ड का कार्ड कहता है कि शायद आप कुछ चीज़ों को क्लोज करके नए सिरे से you know कुछ चीज़ों को शुरू कर रहे हैं या कर पा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner को लेकर अगर गुस्सा महसूस कर रहे थे या आप दोनों के बीच में कुछ इश्यूज मसले थे, उनको आप एंड करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे थे। कुछ के लिए हो सकता है कि you know out of the world आप ट्रैवल करना चाह रहे थे या फिर आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ये एक लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है। तो देखिए किसी भी तरीके से एंडिंग बिगनिंग होती हुई दिख रही है क्योंकि next card four of wands का है, तो आप दोनों एक दूसरे से टच में रहते हुए दिख रहे हैं या फिर मैं कहूँगी ये आपके कार्ड्स हैं, तो आप कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स एंड अप्रैल में लेते हुए दिख रहे हैं। या फिर मैं ऐसा भी कहूँगी सरफेस लेवल के लिए आपकी तरफ से एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट Relationship के लिए, Partner के लिए रह रहा है। लेकिन डीपर लेवल के लिए यहाँ पे प्रॉमिसेस का कार्ड कहता है कि कोई चीज़, कोई बात प्रॉमिस से रिलेटेड आपके मन में रह रही है। अब देखिए कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि आपने अपने Partner को कोई प्रॉमिस किया और आप नहीं उस प्रॉमिस को पूरा कर पाए, तो या तो मिड अप्रैल में आप उस प्रॉमिस को पूरा कर रहे हैं। यस, देखिए यहाँ पे द वर्ल्ड का कार्ड किसी चीज़ के पूरे होने की, क्लोज होने की बात करता है और प्रॉमिसेस का कार्ड द वर्ल्ड के नीचे कहता है कि या तो आपने मिड अप्रैल में आप मिड अप्रैल में कोई प्रॉमिस अपने Partner के साथ किया हुआ पूरा करेंगे, या फिर हो सकता है कि आपके Partner ने कोई प्रॉमिस आपसे किया हो और उसके, उसकी एक एक्सपेक्टेशन आपके मन में रह रही है कि भाई उनको वो प्रॉमिस पूरा करना चाहिए। और कहीं you know फिर से मैं कहूँगी जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं आपको कह रही हूँ, डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन प्रॉमिस से रिलेटेड कोई चीज़, वादा आपने किया, उन्होंने किया, उससे रिलेटेड कोई चीज़ आपके मन में रह रही है और इसीलिए एक एंडिंग बिगनिंग आप चाह रहे हैं या फिर कुछ चीज़ों को क्लोज करके कंप्लीट करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। एंड देखिए एंड अप्रैल के लिए फिर से कहूँगी फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है या तो एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं और देखिए मिड अप्रैल तक या फिर स्टार्टिंग अप्रैल में ये एंथुजियाज्म, ये एक्साइटमेंट मिसिंग रह सकता है। एंड कहीं एंड अप्रैल में आप अपने Partner के साथ एक टुगेदरनेस चाहते हुए दिख रहे हैं, एक कंपेनियनशिप चाहते हुए दिख रहे हैं, ज़्यादा इंटरेक्शंस आपकी तरफ से रह सकते हैं। हो सकता है आप उनके साथ वेकेशन प्लान कर रहे हैं या फिर वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं। देखिए फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है वेकेशन प्लान कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आपके मन में एक सोच चल रही है, आप ऐसा चाह रहे हैं। तो देखिए फिर से सरफेस लेवल के लिए बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं।
पॉजिटिव चेंजेस आपकी तरफ से आते हुए दिख रहे हैं, आपकी एनर्जीज में आते हुए दिख रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद डीपर लेवल के लिए स्ट्रेस का कार्ड कहता है कि मन ही मन कोई चीज़ आपको परेशान भी कर रही है, कोई चीज़ को लेकर एक स्ट्रेस, टेंशन, एंजाइटी रह सकती है। क्योंकि ये मंथली रीडिंग है और मंथली रीडिंग में भी हम यहाँ पर खाली अप्रैल एंड की बात कर रहे हैं, तो बहुत कोई बड़ा मसला नहीं होगा, बहुत कोई बड़ी बात नहीं होगी जिसको लेकर एक स्ट्रेस, एक टेंशन आप महसूस कर रहे हैं, क्योंकि स्ट्रेस के ऊपर फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है जो कि बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। तो हो सकता है कि किसी पॉजिटिव चीज़ को लेकर ही स्ट्रेस हो रहा हो। कितनी बारी देखिए जब किसी की शादी होती है तो वो बड़े खुश होते हैं, हैप्पीनेस होती है, जॉय होती है, बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन एक स्ट्रेस भी होता है कि सब कुछ ठीक ठाक हो जाए, इतना सब कुछ मैनेज करना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रही कि आपके लिए ऐसा अप्रैल मंथ में हो रहा है या अप्रैल एंड में हो रहा है, I am just giving you an example कि कैसे पॉजिटिव चीज़ें भी एक स्ट्रेस एट टाइम्स ले आती हैं। तो एक पॉजिटिव स्ट्रेस रहता हुआ दिख रहा है, यहाँ पर पॉजिटिव चेंजेस हो रहे हैं। और स्पेशली देखिए जब चेंजेस होते हैं ना और हम बड़े एंथुजियास्टिक होते हैं उनके लिए, तो हम खुश भी होते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक टेंशन भी होती है कि भाई ये ठीक है, पता नहीं जो नई चीज़ आएगी या नए सिरे से चीज़ें होंगी वो कैसी होंगी। तो एक जैसे बोलते हैं ना कि हम फेमिलियर नहीं होते हैं फ्यूचर के साथ, तो हमें थोड़ी सी एंजाइटी भी हो जाती है। तो फिर से पॉजिटिव ही चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं और एक पॉजिटिव स्ट्रेस मैं कह सकती हूँ रहता हुआ दिख रहा है। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सेंडिंग यू लव का कार्ड कहता है कि मन ही मन आपके लिए बहुत एक प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे डोंट लीव का कार्ड कहता है कि उनके मन में हो सकता है एक फियर है, एक उनको भी टेंशन है कि कहीं आप इस Relationship को ना छोड़ दें, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि वो नहीं चाहते कि आप इस Relationship को छोड़ें और जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है कहीं उनके मन में एक डर रह रहा है, उनके मन में एक फियर रह रहा है। और मन ही मन की अगर उनकी एनर्जीज देखें तो फिर से मैं कहूँगी वो आपको कहना चाहते हैं कि आप प्लीज़ इस Relationship को ना छोड़िए। यहाँ पे बहुत ही क्लियरली डोंट लीव का कार्ड इसी चीज़ की बात करता है। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए हो सकता है जिस तरीके से वो आपको कम्युनिकेट कर रहे हैं वो उनका तरीका ठीक नहीं है। यहाँ पे पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत ब्लंट कम्युनिकेशन की बात करता है, बहुत एक <clears throat> इमेच्योर एनर्जीज़ की और इमेच्योर तरीके से भी बात करने की बात करता है। हो सकता है थोड़ा सा टॉन्ट मार के बात कर रहे हैं, हो सकता है थोड़े से सरकास्टिक हो रहे हैं अपने कम्युनिकेशन में। और फिर से कहूँगी बहुत इमेच्योर एनर्जीज़ हैं, कहीं एक बैलेंस वो नहीं रख पा रहे हैं, कोई चीज़ या तो टू मच कर रहे हैं या फिर टू लेस कर रहे हैं।
एंड एंड अप्रैल के लिए यहाँ पे द मून का कार्ड अगेन कहता है कि एक फियर, एक एंग्जाइटी, एक रेस्टलेसनेस वो महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे क्लियरली चीज़ों को नहीं देख पा रहे हैं और बहुत ज़्यादा हर चीज़ को ऑब्जर्व करते हुए दिख रहे हैं। टेकिंग नोट्स का कार्ड कहता है कि जो भी आप कह रहे हैं, कर रहे हैं, उसको नोट डाउन अपने माइंड में करते हुए दिख रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही पेपर पेन लेकर लिख रहे हैं, लेकिन टेकिंग नोट्स का मतलब होता है कि अपने मन में वो चीज़ रखते हुए दिख रहे हैं, लेट गो नहीं कर रहे हैं। जैसे होता है ना, बात पकड़ ली और कोई चीज़ हुई उसको पकड़ लिया, थोड़े से क्लिंगी हो गए, इस तरीके की एनर्जीज उनकी रहती हुई दिख रही हैं। और फिर से कहूँगी फियर इनसिक्योरिटी भी एंड अप्रैल में वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं लिब्रास की अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अप्रैल स्टार्टिंग के लिए द हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है पीछे अगर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत स्टबन हो रहे थे, बहुत ज़िद्दी हो रहे थे, बहुत रिजिड होके फिक्सेटेड होके चीज़ों को कर रहे थे, तो कहीं इस चीज़ का एहसास हो रहा है और कहीं एक फ्लेक्सिबिलिटी लाना चाह रहे हैं, लेकिन इन द प्रोसेस हो सकता है कि एक अनस्टेबिलिटी भी इस Relationship में आ रही है। और डीपर लेवल के लिए हाई मेंटेनेंस का कार्ड कहता है आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लग सकता है कि भाई ये Relationship को मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल है, बहुत you know effort लग रहा है, बहुत मेहनत लग रही है। तो देखिए कार्ड के हिसाब से देखें हाई मेंटेनेंस किसी भी रीज़न की वजह से मेंटेनेंस में काफ़ी एफर्ट रहता हुआ दिख रहा है और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी यहाँ पे नीड अ ब्रेक का कार्ड कहता है थोड़ा सा एक पॉज आप दोनों लेते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे देखिए नीड अ ब्रेक का मतलब ये नहीं है कि ब्रेकअप हो गया या फिर आप दोनों के बीच में कुछ मेजर इश्यूज और प्रॉब्लम्स हो गए। इट ओनली मीन्स कि मन ही मन एक पॉज लेना चाह रहे हैं। और यहाँ पे सरफेस लेवल के लिए द चैरियट का कार्ड कहता है कि चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर जो भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं उस डायरेक्शन में मूव करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए इन दोनों को कंबाइन करके देखें तो हो सकता है कि थोड़ा सा आप डिस्टेंट हो रहे हैं या फिर वो डिस्टेंट हो रहे हैं या फिर आप ट्रैवल कर रहे हैं, वो ट्रैवल कर रहे हैं और इस वजह से आप दोनों के बीच में एक डिस्टेंस आ रहा है। देखिए ये मंथली रीडिंग है तो बहुत बड़ी कोई बातें नहीं होती हैं, छोटी-मोटी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर देखिए फिर से कहूँगी या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं, आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं, इसकी वजह से एक गैप आ रहा है आप दोनों के बीच में, या फिर ब्रेक चाह रहे हैं और इसलिए कहीं जो बाकी चीज़ें हैं लाइफ की उन पर फोकस कर रहे हैं। और कहीं अगर पीछे चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर नहीं जो चाहते हैं उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले पा रहे थे, थोड़ा सा कहीं बैलेंस बिगड़ रहा था, थोड़ा सा कंट्रोल कहीं खो रहे थे, तो मिड अप्रैल में चीज़ों का फिर से मैं कहूँगी कंट्रोल लेके जिस डायरेक्शन में जाना चाहते हैं उस डायरेक्शन में जाते हुए दिख रहे हैं। एंड कहीं एंड अप्रैल के लिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी सरफेस लेवल के लिए आ रही है। हमने देखा था कि स्टार्टिंग में कहीं एक चीज़ें अनस्टेबल हो रही हैं और कहीं एंड अप्रैल तक चीज़ें इसी हिसाब से बेटर होती हुई दिख रही हैं, यानी कि जो एक अनस्टेबिलिटी स्टार्टिंग अप्रैल में आ रही थी वो कहीं बेटर होती हुई दिख रही है। यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो कुछ लिब्राज या फिर उनके Partner की फैमिली या फिर जो भी लव्ड वन क्लोज वंस हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट, उनकी इंटरफेरेंस भी रह सकती है। और कुछ के लिए हो सकता है कि जैसे मैंने अभी आपको बताया एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आ रही है, कॉन्फिडेंस एक दूसरे पे आ रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आप अपने Partner को कमिटमेंट दे रहे हैं, आपके Partner आपको कमिटमेंट दे रहे हैं। यहाँ पे हमने प्रॉमिस देखा था, तो हो सकता है कि कोई प्रॉमिस आप दोनों एक दूसरे से कर रहे हैं और बहुत पक्का वाला वादा कर रहे हैं कि इस प्रॉमिस को नहीं तोड़ेंगे, इसको हमेशा निभाएंगे। और कुछ के लिए हो सकता है कि अम, फिर से मैं कहूँगी कमिटमेंट आ रही है, आप दे रहे हैं, वो दे रहे हैं और लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं, या फिर कहीं एंड अप्रैल में आप दोनों ही एक दूसरे से प्रॉमिस कर रहे हैं, वादा कर रहे हैं कि ये Relationship लॉन्ग टर्म तक आप दोनों की लाइफ में रहेगा। और यहाँ पे देखिए चेंजिंग का कार्ड भी कहता है कि पॉजिटिव चेंजेस कहीं एंड अप्रैल में इस Relationship में आ रहे हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।